नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
ऑल इंडिया मजलिस ए इत्तेहादुल मुसलमीन के प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी शनिवार को बुलढाणा के मलकापुर में जनसभा कर रहे थे। उनके भाषण के बीच कुछ लोगों ने औरंगजेब अमर रहे के नारे लगाने शुरू कर दिए। इसका वीडियो वायरल हो गया। वीडियो में लोगों को यह कहते सुना गया कि जब तक सूरज चांद रहेगा औरंगजेब का नाम रहेगा। जब ये नारेबाजी हो रही थी तब ओवैसी इन लोगों को हाथ से चुप रहने का इशारा करते नजर आ रहे थे। हालांकि बाद में ओवैसी ने कहा कि कुछ न्यूज़ चैनलों ने मेरी सभा में औरंगजेब के नारे लगाने की झूठी खबरें चलाई है, मैं उनके खिलाफ केस करूंगा। बीजेपी नेता किरीट सोमैया ने बुलढाणा एसपी सुनील कडासने से ओवैसी की सभा में औरंगजेब के नारे लगाने की शिकायत की थी। उन्होंने नारे लगाने वाले पर कार्रवाई करने का अनुरोध किया था, जिसके बाद पुलिस ने वीडियो की जांच कर कानूनी कार्रवाई की बात कही। ओवैसी ने जनसभा के दौरान 23 जून को पटना में हुई विपक्षी पार्टियों की मीटिंग पर भी सवाल उठाए। उन्होंने कहा, मुझे नहीं पता कि हमें क्यों नहीं बुलाया गया। जलील ने जो मुद्दा उठाया है वो गंभीर है। मेरा सवाल है कि क्या किसी प्यासे को जल स्रोत के पास आना चाहिए या प्यासे के पास पानी जाना चाहिए। इस दौरान ओवैसी ने अल्पसंख्यकों के खिलाफ कोई भेदभाव नहीं वाली टिप्पणी पर पीएम मोदी की आलोचना भी की है। उन्होंने कहा, सबसे बड़ा भेदभाव यह है कि भाजपा के 300 लोकसभा सांसद हैं, लेकिन उनमें से एक भी मुस्लिम नहीं है। केंद्र सरकार में भी कोई मुस्लिम मंत्री नहीं है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।